उन्होंने वहाँ पर पंडित जी ने एक घड़ा रखवाया, उसको सजा वजा करके, और जब मुझे पता चला तो वहाँ तो मैं थोड़ा यंग ब्लड था, गुस्से में गया तो घड़े में मैंने लात मारी।
अच्छा।
Sura mere majjapama daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
समन ओम नारायण अहिरवार सर, आप अपना एक छोटा सा परिचय दे दीजिए।
जी जी सुधीर जी, बहुत बहुत साधुवाद आपको। <clears throat> मैं ओम नारायण अहिरवार हूँ और उन्नीस सौ तिरासी बैच से सचिवालय सेवा संवर्ग का अधिकारी रहा और 2021 में joint secretary chief minister UP government से रिटायर हुआ हूँ। और मौलिक तौर से मैं जालौन डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला हूँ। जालौन डिस्ट्रिक्ट का वो क्षेत्र जो हमेशा दस प्रभावित रहा और पिछड़ा रहा और बहुत ही मतलब बैकवर्ड एरिया मान सकते हैं, जमुना के किनारे का क्षेत्र रहा। मैं वहाँ पर
आप तो माननीय जो फूलन देवी जी हैं उनके घर के पास से रहे, इसका मतलब।
जी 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 जो वीरांगना फूलन देवी हैं वो मेरे गांव से आठ किलोमीटर पास की गुढ़ापुरवा की हैं।
देखा आपने कभी उनको?
बिल्कुल देखा मैंने उनको, साक्षात देखा है और उस रूप में भी देखा है जब वो बगावत की थी उन्होंने, जिसको आप पुरानी भाषा में डकैत कह सकते हैं, लेकिन हम उनको डकैत नहीं मानते।
तो बा, तो बागियों की कल्चर से आए हुए हैं आप, जहाँ
जी जी जी, बागियों के कल्चर के क्षेत्र से आया हूँ मैं।
हाँ, मतलब बागियों के क्षेत्र से आए हुए हैं आप। तो आपने ये जो आडंबर है और जो जो अशिक्षा है और जो अधम है उसके खिलाफ फिर कब बागी हुए आप, किस किस कारण से हुए?
जी जी जी। ऐसा ऐसा अब एक छोटा सा घटना है। मैं सेवेंटी नाइन में मेरे एक ताऊ थे, तो उन्होंने गया गया धाम किया था। जैसे होता था ना चार धाम की यात्राएं, तो वो हमारे गांव से एक ठाकुर साहब, तीन यादव और हमारे ताऊ गए हुए थे गया धाम। लौट करके आने के बाद में उस परंपरा के अनुसार एक वो भोज हुआ करता था, भोजन दान किया जाता था कि भाई आपने तो गया कर लिया, गया भोज नहीं किया तो ये तो पूरा नहीं हो सकता।
हम्म।
ये परंपरा थी। तो गांव के जो ठाकुर साहब थे उन्होंने अपना भोज कर लिया, यादव वर्ग के लोग थे उन्होंने अपना भोज कर लिया। हमारे समाज में चूंकि भोज के लिए तैयारियां नहीं होती थी, पैसे नहीं होते थे, तो लोगों ने कहा ये क्यों नहीं भोज कर रहे हैं।
तो हमारे घर के सारे लोगों ने कहा चलो भोज जब गांव के लोग करें तो किया जाए, तो भोज की तैयारी करी गई। और तैयारी के बाद उस समय मैं इंटर में पढ़ रहा था, तो मुझे भी खबर लगी कि वहाँ भोज की तैयारी हो रही है, तो मैं आया गांव में। तो पंडित जी जो कथावाचक थे, उन्होंने ये कहा कि भाई आप तो हरजन हो, हम आपके घर में कथा नहीं करेंगे, और अगर कथा आप करना चाहते हैं तो मंदिर में आइए, हम मंदिर में कथा करेंगे।
हम्म।
जब मुझे इस चीज़ का पता चला तो यह हुआ कि घर वाले तैयार हुए और मंदिर में पहुंच गए। और जाने के बाद में उन्होंने वहाँ पर पंडित जी ने एक घड़ा रखवाया, उसको सजा वजा करके। और जब मुझे पता चला तो वहाँ तो मैं थोड़ा यंग ब्लड था, गुस्से में गया तो घड़े में मैंने लात मारी।
अच्छा।
जी, घड़े में लात मारी और उनका अपने ताऊ का हाथ पकड़ा, ताई का हाथ पकड़ा, हमने चलिए घर, यहाँ कथा था नहीं होगी।
तो आपने तो बागी वाला जो भयंकर रूप अपना दिया, क्योंकि जब
बिल्कुल बिल्कुल साहब, और उसका हमें खामियाजा भी बाद में झेलना पड़ा। तो जब उनको लेकर आए तो
नहीं, आपने आपने इतनी बड़ी व्यवस्था से जब बगावत की है और जमी जमाई व्यवस्था में लात मारी है, और वो भी आपने सबके सामने और बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से, एक तो होता है हाँ, तो खामियाजा, क्योंकि व्यवस्था बदलने में खामियाजा तो हमेशा देना पड़ता है, टैक्स तो देना पड़ता है।
जी प्रत्यक्ष रूप से मंदिर में सर। जी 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 जी।
फिर क्या हुआ?
तो तो सर उसके बाद में गांव के लोगों ने कहा कि पंडित जी की बेइज्जती कर दी और ये लड़का ठीक नहीं है, इसके खिलाफ कुछ किया जाए, तो ढेर सारे प्रतिबंध लगाने के लिए लोगों ने वो किया, पंचायत किया और वो किया।
पंचायत में प्रतिबंध, क्या क्या प्रतिबंध लगाए?
खास तौर से उन्होंने कहा कि पंचायत में इनको दंडित किया जाए और जब तक पंचायत में आते नहीं है तो इनका हर तरीके से बहिष्कार किया जाए।
बहिष्कार किया जाए।
तो हम लोग पंचायत में बैठे। पंचायत में मैंने दो चीज़ें रखी। हमने कहा भाई एक चीज़ ये बताइए कि अगर ठाकुर साहब के घर में कथा हो सकती है, यादव जी के घर में कथा हो सकती है, तो मेरे घर में कथा क्यों नहीं हो सकती है? ये ब्राह्मण जो हमारे घर में अमावस्या पूर्णिमा मासी को दान लेने आता है, आटा ले जाता है, चावल ले जाता है, सब्जी ले जाता है, उस समय इसको छूत नहीं लगती और कथा करने में छूत लगती है। तो मैंने अगर इसको बगावत किया तो मैंने बुरा क्या किया है? मेरा अधिकार है, मैं नहीं करना चाहता हूँ पूजा पाठ, मैं नहीं कथा कराना चाहता हूँ। अगर इनको छूत है हमारे कथ, वो करने पर, तो मैं तो ऐसी चीज़ को इसलिए मैंने विरोध किया है। और मैं तो चाहूँगा कि जितने लोग हैं सब लोग इसका विरोध करें। तो ये बगावत की हमने, और उस बगावत के बाद तो चूँकि उस समय 78 79 में हमारे यहाँ दस्यु उन्मूलन की कार्रवाइयाँ चलती थी और बड़े पैमाने पर लोग दस्यु उसमें क्षेत्र में थे और ढेर सारे गैंग काम कर रहे थे अलग अलग और वो सारे के सारे सारे के सारे आजकल के शूद्र गैंग थे वो, जो किसी ना किसी बड़े बड़े लोगों के सताए हुए लोग थे, प्रताड़ित लोग थे, उनके घरों को लूट लिया गया था, उनकी महिलाओं की इज्जत लूट ली गई थी।
प्रताड़ित लोग थे।
ऐसे उस समय ढेर सारे, जिसमें वीरांगना फूलन देवी का भी गैंग था, विक्रम मल्लाय का गैंग था, ढेर सारे उस समय गैंग वाले थे,
सारे लोगों ने अपना जीने का तरीका सम्मान के साथ निकाल लिया।
निकाल लिया था। तो उस समय मेरी जो हिम्मत थी वो ये लग रहा था कि अगर ये बगावत करेंगे तो मैं भी बागी हो जाऊंगा, मुझे अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं भी बागी हो जाऊंगा।
जी। नहीं, बगावत तो आपने उनसे भी बड़ी की है, क्योंकि क्या होता है कि किसी सभ्यता को बदलना सबसे बड़ी बगावत है और किसी व्यक्ति को बदलना वो हल्का माना जाता है।
जी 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 जी
तो काम तो आपने, क्योंकि आपने व्यवस्था में लात मारी, व्यक्ति में लात नहीं मारी।
जी जी
आपको ब्राह्मण से अब वो नहीं था, कथा कराने तो आप तैयार थे।
नहीं नहीं, हम लोग बिल्कुल बिल्कुल
अगर कथा आपके घर होती तो आपको ब्राह्मण से ऐतराज नहीं था, ब्राह्मण से ऐतराज नहीं था, आपको उसके व्यवहार से ऐतराज था जो वो एट्रोसिटीज कर रहा था आपके साथ में।
जी नहीं जी नहीं, व्यवहार से ऐतराज था, बिल्कुल। जी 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 जी।
फिर क्या हुआ?
इसके बाद फिर हम लोगों ने जो भोज की तैयारी थी उसको भोज को करवाया। तो जो रिश्तेदार आए थे सबने खाया वाया और खाने के बाद में लोगों ने कहा कि यार तुम छोड़, ये गांव में ऐसा कर रहे हो फिर गांव में रहने नहीं देंगे लोग। तो हमने उनको ये उत्तर दिया, रहने नहीं देंगे तो जंगल पड़ा हुआ है, ज़िंदगी से ज़्यादा बेटर है चार दिन की जिएंगे और क्या, बगावत कर देंगे।
हम्म।
तो उस बगावत को सुन करके ढेर सारे क्षेत्र के लोगों ने बड़ा प्रोत्साहित किया, लोग पढ़े लिखे लोग आए, उन्होंने बहुत लोग आए और उन्होंने कहा कि वो ब्राह्मण को फिर गांव में घुसने से लोगों ने मना कर दिया दो महीने बाद।
आपके सपोर्ट में बहुत लोग आए, तो आपका तो जो आपने बीड़ा उठाया वो सफल हो गया।
मेरा वो बिल्कुल सफल हुआ सेवेंटी एट में,
इसका मतलब प्राकृतिक रूप से वो बात सही सिद्ध हो गई जो आपने की थी।
बिल्कुल। जी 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 जी। और उसी से चूँकि शुरू से थोड़ा बहुत
तो डॉक्टर Ambedkar तब तक आपके विचारों में या जानकारी में नहीं थे उस समय?
नहीं जानकारी थी मुझे, बाबा साहब की जानकारी थी। एक नीले कोट में बाबा साहब की फोटो हुआ करती थी, लाल टाई वाला।
लाल टाई वाली, पीछे बुद्ध का फोटो आसमानी।
बुद्ध जी का तो फोटो नहीं था उसमें, पिताजी हमारे रखते थे जेब में छोटा सा।
अच्छा अच्छा,
हाँ, तो वो फोटो रहती थी तो वो हम लोग देखते थे, लिटरेचर था नहीं, कहीं से मिलता भी नहीं था, लेकिन ये जानते थे कि बाबा साहब ने संविधान लिखा और जरूर।
मतलब नाम पहुंच गया था कि हमारे क्या बोलते हैं एक सवर्ण व्यक्ति ने और भारत देश को चलाने की किताब लिखी है, ये जानकारी पहुंच,
जी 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 हाँ चले, हाँ हाँ, ये जानकारी हो गई, अधिकारों के मामले में भी जानकारी हो गई दोनों।
और ये भी जानकारी होगी कि उन्होंने पढ़ने के लिए बोला है।
हाँ हाँ जी जी जी।
चलो ये अच्छा हुआ।
तो ये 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 अच्छा था कि इंटर तक हमको ये सब जानकारी हो गई थी और उसी बल
अच्छा, एक बात मुझे यहाँ जो बीच में पूछनी है ये जो गया जाने का और गया का वहाँ लोगों का भ्रमण करने का, इसका मतलब ये हमारा बहुत पुराना कल्चर रहा है कि हमारे लोग बुद्ध के पास मोक्ष प्राप्त करने के लिए, सीखने के लिए गया जाते थे और आके काम सिद्ध होने के बाद दावत किया करते थे।
वो एक्चुअली मैं मैं इसको जानकारी तो नहीं कह सकता हूँ, लेकिन समाज को ये बात बताई गई कि अगर आप गया धाम का, गया धाम करते हैं तो आपके पुरखे तर जाएँगे।
हाँ।
ये बताया गया, ये नहीं बताया गया उस समय कि गौतम बुद्धा को वहाँ ज्ञान प्राप्त हुआ था या गौतम बुद्ध के शरण में जा रहा है।
नहीं, बुद्ध बुद्ध को तो बेसिकली क्या नाम था कि वो जो जगह का जो नाम था उसका, वो नाम बदल दिया गया उसका।
जी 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 जी।
वो उस जगह का नाम बोध गया गया नहीं नहीं था, उसका नाम अलग नाम था उसका, जो धम्म के ऊपर आधारित था, मुझे इस समय याद नहीं आ रहा। तो वहाँ bodhi वहाँ से भगाई गई, तब उसको bodhi गया बोला गया कि यहाँ से bodhi चली गई।
जी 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 जी।
तो वहाँ फिर लोगों ने उनके नाम पर वो कर्मकांड और पैसा लेना, दावत लेना शुरू कर दिया, क्योंकि लोग वहाँ बहुत आते थे।
जी जी। तो वो वो परंपरा, वही उसी परंपरा में पुरखों के तरने के लिए गया भोज होता था।
होता था, होता था।
ये उसमें ये किसी को नहीं बताया जाता था कि गौतम बुद्ध गया था।
मतलब पर ये बात है कि बुद्ध से संबंधित बात रही, क्योंकि गया गया तो बुद्ध के पास गया।
जी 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 जी।
चलिए, तो फिर आप जब ये नौकरी में आ गए तो फिर आपने समाज का काम करने का कैसे सोचा?
देखिए साहब, ऐसा है कि चूँकि मैं शुरू से संघर्ष करके आया और पूरे ग्रामीण क्षेत्र से आया, बीहड़ इलाके से आया, तो थोड़ा गरीबी के प्रति मेरा बड़ा आकर्षण था कि गरीबी कैसी होती है, उसको मैंने भोगा है अपनी ज़िंदगी में और बड़े उससे रिश्ते रिश्तेदारों और सबकी मदद के बाद में एजुकेशन पूरी की मैंने। इसके बाद में मेरा जब चयन हुआ तो मैं आपको बता दूँ कि उन्नीस सौ चौरासी में मेरा फर्स्ट अपॉइंटमेंट हुआ था महालेखाकार एजी ऑफिस में इलाहाबाद में, और उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के सैंतीस साल की गवर्नमेंट सेवाएँ मैंने सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट की दी। और मुझे ये बड़ा संतोष है कि मैंने जो भी अपने कार्यकाल में नौकरी में किया, वो चाहे बहन मायावती जी की सरकार हुई, उसमें भी मैंने बहुत काम किए पब्लिक हित के जितने भी कर सकते थे मैक्सिमम पंचम तल में रह करके। और माननीय मुलायम सिंह यादव की पहली गवर्नमेंट, इसके बाद अखिलेश यादव जी की गवर्नमेंट, उसमें भी मैंने ए, काम किया पंचम तल में रह करके और ढेर सारे अच्छे विभागों में काम किया। और संयोग से एक अच्छी बात यह रही कि 2017 में एक पैनल भेजा गया मुख्यमंत्री कार्यालय में, वर्तमान मुख्यमंत्री कार्यालय में, तो 10 लोगों के पैनल में मेरा नाम गया, तो उसमें मैं मुझे चयन किया गया। तो 2017 में मुख्यमंत्री के कार्यालय में मेरी तैनाती हुई और वहीं से मैं रिटायर भी हुआ चार साल की सेवा दे करके।
तो अभी रिटायरमेंट के बाद आप क्या प्लान है, आपका क्या कर रहे हैं?
देखिए, वर्तमान में चूँकि एक ए, मैं आर्थिक स्थिति के मामले में ख़ास तौर से बहुत चिंतित रहा हूँ हमेशा से कि अर्थ एक ऐसी चीज़ है कि सारे विकास रोक देती है, चाहे वो पढ़ाई लिखाई हो चाहे आगे बढ़ने के हो। तो उसको ध्यान में रख कर के हम लोगों ने 2021 में लॉर्ड बुद्धा मफिडा फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट कंपनी का रजिस्ट्रेशन भारत सरकार के कंपनी मंत्रालय से कराया और उसमें इक्विटी शेयर दे करके और हम लोग भागीदार बना रहे हैं, जिसमें हमारे एस सी, ओ बी सी और माइनॉरिटीज़ के लोगों को श्रमण श्रमण ही आ रहे हैं और उनको लेकर के सात स्टेट के लोगों को हमने उसमें इकट्ठा किया है।
समण सारे समण। कितना पैसा इकट्ठा कर लिया अभी आपने,
अब तीन करोड़ दस लाख रुपए तक हमारा आज तक पूरा हुआ।
और अभी कितना और इकट्ठा करना है?
अभी करीब सात करोड़ और करना है हमको। दस करोड़ का टारगेट पूरा करके और आरबीआई को हम लोग एनबीएफसी बनाने के लिए लाइसेंस के लिए मौका।
पर इसका तो टारगेट दो करोड़ होता था, फिर दस करोड़ कैसे हो गया?
अरे ये देखिए, दो करोड़ दस लाख का भी हम लोगों ने प्रपोजल आरबीआई को भेजा था, लेकिन उसको तो हम बस यही कह सकते हैं कि आरबीआई से हमको एक लेटर मिला और वो मेल से मिला, जो
मतलब जैसे ही आपने अर्जी दाखिल की तो वहाँ दो से दस करोड़ रुपए की डिमांड आ गई कि
वहाँ से ये आ गया कि भाई ये पहले से ही दस करोड़ का एक अक्टूबर 2022 का जाना।
तो अब आप दस करोड़ इकट्ठा करके बैंक खोल का तैयारी कर रहे हैं जो नौ उसको करेंगे।
जी जी बिल्कुल उसको करेंगे सर, उसको करेंगे। और उसमें जो हमारे हिस्सेदार हैं वो सब श्रमण ही हैं और श्रमण श्रमण ही चलाएंगे भारत के आज़ाद देश।
मतलब समणों का बैंक समणों के द्वारा समणों के लिए,
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अपना बैंक अपना पैसा अपनों के लिए।
अपनों के लिए, अपना पैसा अपने पास, समणों का पैसा समणों के पास, सम्राट सम्राट अशोक की नीति
जी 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 ये बिल्कुल यही यही सूत्र। जी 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 यही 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 नीति के आधार पर हम लोगों ने ब्रोशर छपा है, तो उसमें लिखा हुआ है ये कि अपना पैसा अपना बैंक अपना खेत अपना फसल अपना पानी, ये हमने दिया है उसका नाम।
सब। चलिए, ये तो बहुत बहुत अच्छी बात है, जितनी जल्दी हो जाए उतना अच्छा है।
जी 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 जी।
और team twenty two YouTube channel की आपको मंगल कामनाएं, शुभकामनाएं हैं। जल्दी बैंक खुले तो हम भी अपना खाता वहीं खुलवाएं।
अरे सर आप आपका सहयोग मिले, हम अपेक्षा करेंगे सर के श्रवण संघ की तरफ से भी उनको हम संगम और और चाहेंगे।
बहुत हाँ बिल्कुल। नहीं, समण संघ तो सबका है सर। समण संघ में आप अपना प्रपोजल रखिए, वो पास करता है समण संघ।
हाँ, तो वो हमारी तो रिक्वेस्ट है कि सर श्रवण संघ के भी उसमें भागीदार बने साथी हमारे, ये मेरे अर्ज है।
आपको सर उसमें सब समण संघ में आपको वहाँ ओपन मीटिंग होती है, वहाँ तो सबका स्वागत है। आप वहाँ जाइए, वहाँ बहस होती है, तर्क वितर्क खूब होता है वहाँ।
जी जी बिल्कुल,
आप अपनी बात रखिए, वो सवाल रखेंगे, जो तर्क में निकल के आएगा वो आपको पता चल जाएगा।
नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल रखा जाएगा सर।
आइए सर,
और आपने मौका दिया सर, इसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। और सर संघम गच्छामि संघम नमामि।
आपकी भी, आपका भी संघम नमामि, संघम नमामि, संघम नमामि।
जी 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 सर।
बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो जो सुबह।